मैं हूँ हरेस और जैसा के आपको पता ही है मेरे चैनल का नाम है अन्मोल हिंदी दोस्तो आज का वीडियो खास है उन लोगों के लिए जो अपनी तोचा को स्वस्त चमकदार और हमेशा के लिए खुबसुरत वह आकशक बनाना चाहते है तो इस वीडियो को पुरा एंड तक देखें क्यूंकि आज के वीडियो में आपको एक ऐसे मॉस्टिराइजिंग क्रीम के बारे में बताने वाला हूँ जो स्किन को best moisturizing प्रदान करता है साथ ही तोचा को निखारने में तथा नरम मुलायम तोचा पाने में हमारी काफी help करता है ये क्रिम बेजान तोचा में भी जान डालने का काम करता है तो इस क्रिम के बारे में बताऊँ उससे पहले मेरी एक छोटी सी request है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में जो बेल आइकन आती है उसको भी दबा दीजिए जिससे की मेरे लेटेस वीडियो की अपडेट आपको हमेसा मिलती रहेगी तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं इस क्रीम का नाम है गालो ई मोस्टिराइजिंग क्रीम जो आती है अलोवेरा एन विटामिन E के साथ जो इस क्रीम के मुखे इंग्रिएंस है दोस्तो एलोवेरा में एंटी ओक्सिडेंट की भरपूर मातरा होती है जो तोचा को नेचरल वो जवाँ बनाता है एलोवेरा यह एंटी एजिंग के रूप में काफी अच्छा वर्क करता है इसके अलावा एलोवेरा में एंटी माइक्रो बैक्सिरियल प्रोपर्डिस पाया जाता है जो चेरे पर होने वाले कील मुहासों को नियंतरण में रखता है तथा दाग धबो रहित तोचा प्रदान करता है एलोवेरा ये बहुत ही अच्छा मोस्चिराइजर होता है जो चोचा को नमी प्रदान करता है और चोचा को निखारता है वही हम बात करें विटामिन E की तो ये भी कमाल का इंगिडेंस है दोस्तो विटामिन E का उप्योग जालतर क्रीमों में किया जाता है इसमें भी भरपूर मातरा में एंटी उक्सिडेंड होता है जो बड़ती उम्र के साथ आने वाली जुरियों की समस्या को कम करता है तोचा को मोस्चिराइज करता है जाईओ की पॉलम को सौल करता है संटेन में हल्प करता है आखों के नीचे होने वाले डाग सर्कल्स की समस्या को सौल करता है बेजान रुखी तोचा को ये मोस्चिराइज करता है तथा तोचा को आकशक बनाने में और रंग निखारने में विटामिन E हमारी काफी मदद करता है इसी को देखते हुए विटामिन E का उपियोग जादे तर इसकिन वाइटनिंग क्रीमों में मुख्य रूप से किया जाता है तो दोस्तो एक बात तो किलियर है अगर आप इस क्रीम को डेली यूज करते हो तो आपकी इसकिन नरम मुलायम तो बनेगी ही साथ ही ये क्रीम आपकी रंगत को निखारेगी तोचा में चमक लाएगी और तोचा को दिन पती दिन आकशक और जवाँ बनाएगी यानि कि जहां तक हो आपको इस क्रीम से फाइदा ही होने वाला है अब बात करते हैं इसके प्राइस की तो ये 100 ग्राम का क्रीम रेता है जिसका प्राइस यहां 149 रूपीस यानि की करीबन 1500 रूपे के आसपास इसका प्राइस रेता है जिसकी बाइंग लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है जहां किलिक करके आप इस क्रीम को घर बेटे ओडर कर सकते हैं अब आप यहां देख सकते हैं ये क्रीम कुछ इस तरह के राउंड ग्रीन एन वाइट कलर के इस प्लास्टिक के इस कंटेनर में आती है जिसके अंदर कुछ इस तरह की वाइट कलर की क्रीम रेती है जिसमें से बहुती आकशक खुजबू आती है जो आपको जरूर पसनाएगी इसमें से कुछ पाउडरी स्मेल आती है जिसे मैं सायद एक्स्प्लेन नहीं कर पाऊंगा लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि इसमें हाई क्वालिटी की फिग्रेंस का इस्तमाल किया गया है जो आपको जरूर पसनाएगा दोस्तो इस क्रीम को स्कीन में लगाने पर ये क्रीम स्कीन में बहुत जल्दी से फैल जाती है और कुछ देर मसाज करने पर ये क्रीम स्कीन में अच्छे से अब्जर्ब हो जाती है दोस्तो ये मोस्टिराइजिंग क्रीम है लेकिन इस क्रीम को स्किन में लगाने के बाद मुझे मेरी स्किन ना ही चिपचिपी लगी और ना ही ओईली लगी तो दोस्तो ये क्रिम बिना चेरे को oily या चिपचीपा किये तोचा को moisturize करता है जिससे पता लगता है कि आप इस क्रिम को हर तरकी skin में use कर सकते हैं दोस्तो मार्केट में बहुती कम ही ऐसे moisturizing cream है जो चेरे को बिना oily या चिपचीपा किये चेरे को moisturize करते है नहीं तो जायतर moisturizer cream चेरे को oily करते हैं या चिपचीपा करते हैं लेकिन ये क्रिम बिना चेरे को oily या चिपचीपा किये आपकी तोचा को moisturize करेगा तोचा softer smoother smoother बनाएगा और तोचा को निखारने में वो तोचा को गोरा बनाने में आपकी help करेगा दोस्तो वैसे भी winter का season आ चुका है तो ऐसे में आपको एक best moisturizer cream की तलास होगी market में बहुत से सस्ते moisturizer cream आपको मिल जाएंगे लेकिन वे सबी तोचा को oily और चिपचीपा बनाते हैं जिससे तोचा खराब दिखती है लेकिन अगर आप ये cream यूज करते हैं तो आपकी तोचा ना ही चिपचीपी दिखेगी और ना ही oily होगी तो ये cream आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है इस winter season में और दोस्तो मैं एक बात clear कर दूँ इस cream को आप winter में ही नहीं बलकि हर season में यूज कर सकते हैं क्योंकि ये dark spots, scars, sunburn, inflammation, fine lines and wrinkles, dull skin and dry skin की problem को solve करता है और तोचा को दिन पती दिन निखारता है तथा गोरी बनाता है दोस्तो अगर आपकी skin dry है तो आप इस cream को दिन में एक बार और रात में सोने से पहले एक बार लगाए वहीं अगर आपकी skin oily है तो oily skin वाले इसे सिरिफ रात में सोने से पहले एक बार लगा लीजिए ये क्रिम राद बर अपना काम करता है और अगले दिन आपको glowing skin प्रदान करता है दोस्तों ये वाकई में skin lightning करता है इसकी इस्तिमाल से dark spot and dark circles की problem सोल होती है ये चेरे पर पड़े dark धबो को reduce करता है तोचा को नरम मुलायम बनाता है dull skin को ये क्रिम निखार देता है इस क्रिम के regular इस्तिमाल से आपकी तोचा स्रिफ 25 से 30 दिनों में ही निखार जाएगी और आकशक दिखाई देगी तो इस क्रिम को ज़रूर ट्राइ करें जिसका कोई भी side effect नहीं होता है ये 100% natural क्रिम है जो तोचा को moisturize करती है तता skin lightening में भी मददगार साबित हुई है तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो हमें ज़रूर बताईए अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें और वीडियो अच्छा नहीं लगा हो तो dislike करें थैंक यू करें लगा हो तो जया हो तो तो पिसे अच्छा लगा हो तो तो पिष्ट वीडियो हमें बताईए जळियो करें रहीं करें ज़रूर में जब हो तो तो हमें यूजा हो दो भी चाप्टे ज़र